नमस्कार साथियों साथियों इस समय हमने शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन किया हुआ है और आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा पाँचवीं और आठवीं के छात्र छात्राओं से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करने वाले हैं। मान लीजिए किन्हीं छात्र छात्राओं की कक्षा गलत प्रदर्शित हो रही है तो उसमें कक्षा सुधार के लिए एक नया ऑप्शन शिक्षा पोर्टल पर जोड़ दिया गया है, यानी कि अब आप अपने विद्यालय में दर्ज छात्र छात्राओं की जो कक्षा है उसे परिवर्तित कर पाएंगे। तो साथियों, इसके लिए सबसे पहले आपको शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप शिक्षा पोर्टल पर लॉगिन करेंगे, कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट प्रोफाइल मैनेजमेंट, आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने पुनः एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा स्टूडेंट प्रोफाइल मैनेजमेंट, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको सबसे आखिर में एक ऑप्शन मिल रहा होगा update student class for exam class five and class eight और update student profile for exam class five and class eight, ये दो काफ़ी महत्वपूर्ण ऑप्शन जोड़े गए हैं। अब मान लीजिए आपको अपने विद्यालय के किसी विद्यार्थी की कक्षा परिवर्तित करना है जो कि कक्षा पाँचवीं और आठवीं में है, तो आपको सबसे पहले इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको संबंधित जो छात्र छात्रा हैं उनकी समग्र आईडी दर्ज कर देना है। तो चलिए हम यहाँ समग्र आईडी दर्ज कर देते हैं। समग्र आईडी दर्ज करने के बाद ये जो ग्रीन कलर में सर्च का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कर दें। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर कुछ इंटरेक्शन ऊपर आपको दिए हुए हैं कि विद्यार्थी की कक्षा में त्रुटि होने पर संशोधन हेतु रिक्वेस्ट दर्ज करें, यानी कि आपको सबसे पहले रिक्वेस्ट दर्ज करनी है। जांच उपरांत सक्षम अधिकारी कार्यालय द्वारा आपकी रिक्वेस्ट का ऑनलाइन परीक्षण और वेरिफिकेशन किया जाएगा। अप्रूव होने पर विद्यार्थी की प्रोफाइल अपडेट हो जाएगी। लापरवाही करने एवं असत्य जानकारी प्रविष्ट करने अथवा सत्यापित करने पर संबंधित के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। तो आप देख सकते हैं आपने जो समग्र आईडी दर्ज की है उस विद्यार्थी की जानकारी आपके सामने प्रदर्शित हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं क्या आप विद्यार्थी की कक्षा में बदलाव हेतु रिक्वेस्ट दर्ज करना चाहते हैं, तो इसमें ऑप्शन दिया है नहीं और हाँ। तो आप यदि दर्ज करना चाहते हैं तो आप हाँ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप हाँ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक नई जानकारी आपके सामने प्रविष्ट हो जाएगी। तो अब आप देख सकते हैं नवीन कक्षा, यानी कि आप संबंधित विद्यार्थी की नवीन कक्षा चुन लें। तो मान लीजिए आप पाँचवीं कक्षा में उसे दर्ज कराना चाहते हैं, आठवीं में, जो भी कक्षा है उसे आप सिलेक्ट कर लें। पुनः नवीन कक्षा, और आपकी जो नवीन कक्षा है उसे आप एक बार फिर से यहाँ पर दर्ज कर दें।
और उसके बाद नीचे जो ऑप्शन दिया हुआ है कक्षा अद्यतन करें, इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर दें। तो इस तरीके से आप अपने विद्यालय में दर्ज ऐसे छात्र जिनकी कक्षा गलत प्रदर्शित हो रही है और वह विद्यार्थी वास्तविक रूप से कक्षा पाँच या आठवीं में अध्ययनरत हैं, तो इनकी जो जानकारी है वह आप अद्यतन कर पाएंगे, यानी कि उनकी जो कक्षा है वह अब आप अद्यतन कर सकते हैं ताकि उन्हें वार्षिक परीक्षा में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। तो साथियों, ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें और ऐसी जानकारी समय समय पर आप लोगों तक पहुंचती रहे, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।